अस्सलाम वालेकुम जी। इस लेसन में हम लोग एक और तरह का कंपोजिट क्रिएट करेंगे जिसमें एक इमेज है और डिफरेंट डिज़ाइन एलिमेंट्स हैं जिसको आपस में कंबाइन किया जाएगा। तो कुछ इस तरह का रिज़ल्ट हम लोग अचीव करने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा ये पूरा एक आर्टिकल है, इसका लिंक आपसे शेयर कर दिया जाएगा, आप इस लिंक को फॉलो कर सकते हैं और वेरी सिमिलर जो कंपोजिट है वो क्रिएट कर सकते हैं। ठीक है जी। तो जो images इसमें रिक्वायर्ड हैं वो आप इन लिंक्स पे जाके उन images को ले सकते हैं। ठीक है, मैं इन लिंक्स पे क्लिक कर रहा हूँ तो ये सारी images आपको इन लिंक्स पे मिल जाएंगी। तो यहाँ पे अडोबी स्टॉक का वाटरमार्क लगा हुआ है, सो जस्ट इग्नोर इट। इस पर राइट क्लिक करें, ओपन इमेज इन न्यू टैब। तो प्रैक्टिस के लिए I think this image is good. इस पर राइट क्लिक करें, इसको सेव इमेज एज करें और let's start working on it. तो ये सारे स्टेप्स यहाँ पे ऑलरेडी मेंशन्ड है, तो इन स्टेप्स को फॉलो करते हैं। photoshop में जाते हैं, यहाँ पे जाके नई फाइल क्रिएट करते हैं। So this is going to be 1920 by 1080। ठीक है जी। फाइल को नाम दे देते हैं रनर और इसके अलावा लेट्स क्रिएट द फाइल। ठीक है जी। तो यहाँ पे एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि हम लेयर्स को एक प्रॉपर नेमिंग के साथ लेके चलेंगे ताकि अंडरस्टैंडिंग रहे कि हमने कौन सी लेयर को कहाँ पे प्लेस किया। तो यहाँ पे एक लेयर क्रिएट करते हैं और इसको नाम देते हैं जी बैकग्राउंड का। ठीक है, इसको नाम देते हैं जी बैकग्राउंड कलर का। इसको हम लोग ग्रुप क्रिएट कर लेते हैं इस लेयर का। तो मैं यहाँ से कंट्रोल जी प्रेस कर रहा हूँ तो और इसको इसके अंदर मूव कर लेते हैं, इस लेयर को डिलीट कर लेते हैं। ठीक है, इसको नाम दे लेते हैं बैकग्राउंड। ठीक है जी। यहाँ से एक और ग्रुप क्रिएट करते हैं and that is going to be runner. एक और ग्रुप क्रिएट करते हैं and that is going to be splash. ठीक है, सो लेट्स स्टार्ट। अब यहाँ पे बैकग्राउंड एक कलर असाइन करते हैं, तो मैं बैकग्राउंड पे क्लिक कर रहा हूँ और एडिट में जाके इसको हम लोग फिल कर लेते हैं। ठीक है, आप लोग यहाँ से भी फिल कर सकते हैं। इसके अलावा हमने एक और मेथड देखा था कि जब आप यहाँ से कलर चेंज करते हैं तो आप अपने कीबोर्ड से ऑल्ट डिलीट या कंट्रोल डिलीट प्रेस करेंगे तो यहाँ से फोरग्राउंड या बैकग्राउंड कलर इस लेयर को अप्लाई कर दिया जाएगा। तो कलर कोड यहाँ पे ऑलरेडी मेंशन्ड है, हम उसी के साथ जाएंगे। तो कलर कोड यहाँ से पिक कर लेते हैं, वापस photoshop में आते हैं, यहाँ पे कलर असाइन करते हैं और अपने कीबोर्ड से ऑल्ट डिलीट प्रेस करते हैं। ठीक है, उसके बाद मैं कंट्रोल आई प्रेस कर रहा हूँ इस कलर को इन्वर्स करने के लिए। ठीक है, इसका जो ऑपोजिट कलर है वो हमने इस बैकग्राउंड को असाइन कर दिया। इसके बाद हम इसके ऊपर बैकग्राउंड प्लेस कर लेते हैं। सो बैकग्राउंड लेयर मेरे पास है, मैं इस बैकग्राउंड लेयर को यहाँ से मूव कर रहा हूँ अपने कैनवस के ऊपर। ठीक है, इसको हम लोग स्मार्ट ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट कर लेते हैं और उसके बाद मैं अपने कीबोर्ड से कंट्रोल टी प्रेस कर रहा हूँ इसको रीसाइज़ करने के लिए। सो, इसको रीसाइज़ करते हैं जी। ठीक है, यहाँ से कॉमेंट करते हैं, वापस लेयर्स में आते हैं और यहाँ से आके इसका जो ब्लेंडिंग मोड है उसको चेंज करते हैं। So how the blending modes are going to work with the background, ये आप यहाँ पे कुछ देख सकते हैं। ठीक है, तो हम ब्लेंडिंग मोड सेलेक्ट करेंगे दैट इज़ ल्यूमिनोसिटी, और इसकी जो ओपेसिटी है उसको हम लोग करेंगे टेन परसेंट। ठीक है, एंटर प्रेस किया। सो हमारा जो बैकग्राउंड है दैट इज़ रेडी। इसके बाद हम आते हैं रनर के ऊपर। तो रनर के लिए हम इस इमेज को अपने कैनवस में ओपन कर लेते हैं। इसका बैकग्राउंड रिमूव करना है, तो बैकग्राउंड रिमूव करने के लिए डिफरेंट सिलेक्शन टूल्स हैं जो आपको बेहतर लगता है आप उस सिलेक्शन टूल के साथ जा सकते हैं। तो मैंने क्विक सिलेक्शन टूल लिया और इसके बाद मैं यहाँ पे क्विक सिलेक्शन टूल से वाइट बैकग्राउंड की सिलेक्शन करता हूँ। ठीक है, इसके बाद आप लैसो टूल भी सेलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है जी, इसके बाद हमारे पास बेहतर ऑप्शन ये है कि हम कंस्ट्रक्टिव मेथड्स को फॉलो करेंगे और इसका एक लेयर मास्क यूज़ करेंगे। उससे पहले हम लोग इस सिलेक्शन को इन्वर्स कर लेते हैं और उसके बाद लेयर मास्क अप्लाई करते हैं। ठीक है, तो ये हमारे पास सिलेक्शन हो गई। इसके बाद जो यहाँ पे हमें अडोबी का वाटर मार्क नज़र आ रहा है, प्रैक्टिस के लिए तो कोई इशू नहीं है। अगर आप मज़ीद इसके साथ प्ले करना चाहते हैं, इसको ठीक करना चाहते हैं, तो उसके लिए आप लोग यहाँ से क्लोन स्टेम टूल का इस्तेमाल कर सकते हैं।
सो, कुछ इस तरह से क्लोन स्टेम टूल का इस्तेमाल किया जा सकता है इस स्पेसिफिक सिनेरियो के अंदर। इसके बाद जी हम इस इमेज को मूव करते हैं तो मैं इस लेयर मास्क के ऊपर आके कमांड प्रेस कर रहा हूँ। हैंड आइकॉन के साथ एक डॉटेड स्केयर आपको नज़र आ रहा है और अगर मैं इस पर क्लिक करूँगा तो जो मेरे पिक्सल्स विजिबल हैं ये उन इसने उन पिक्सल्स को सेलेक्ट कर दिया। तो मैं अपने कीबोर्ड से कंट्रोल सी प्रेस कर रहा हूँ और वापस अपनी लेयर के अंदर आते हैं और इस रनर पे क्लिक करके कंट्रोल वी प्रेस करते हैं। इसके बाद इस लेयर को as a smart object convert कर लेते हैं। मैं अपने कीबोर्ड से कंट्रोल टी प्रेस कर रहा हूँ और इसको रिसाइज़ कर लेते हैं। ठीक है जी। इसके बाद हम इस रनर की शर्ट को कलर असाइन करेंगे, क्योंकि अगर हम वापस आते हैं तो अगर आप रिजल्ट्स को देखें तो इसकी जो शर्ट है दैट इज़ रेड। तो यहाँ से हम लोग इस हेक्स कोड को दोबारा कॉपी करते हैं, photoshop में आते हैं और एडजस्टमेंट लेयर्स में जाके एक सॉलिड कलर ऐड करते हैं। ठीक है जी। इसको हेक्स कोड को पेस्ट कर लेते हैं, इसको ओके प्रेस करते हैं और ये सॉलिड कलर सिर्फ यहाँ पे अप्लाइड हो इस रनर के ऊपर, तो इसके लिए मैं अपने कीबोर्ड से ऑल्ट प्रेस कर रहा हूँ और इस जब ये सिंबल बना हुआ आए तो मैं क्लिक कर रहा हूँ ताकि ये इसके साथ इसको क्लिप कर दे। इसके बाद हम चाहते हैं कि ये सिर्फ अप्लाइड हो इसकी शर्ट के ऊपर, तो सबसे पहले हम लोग इसका जो ब्लेंडिंग मोड है उसको चेंज करेंगे। तो ब्लेंडिंग मोड के लिए यहाँ से मैं कलर को चूज़ करूँगा, ठीक है। और उसके बाद हम आ जाते हैं इसके मास्क के ऊपर। तो इस वक्त सारे का सारा मास्क वाइट है, इसका मतलब है कि इसने रेड कलर इस पूरी इमेज के ऊपर अप्लाई किया हुआ है। ठीक है जी। तो अगर मैं इस वाइट को कुछ एरिया से ब्लैक कर दूं, फॉर एग्ज़ाम्पल मुझे जो रेड कलर है वो यहाँ पे नहीं चाहिए, ठीक है, इसकी टांगों पे नहीं चाहिए, इसी जो इसकी शॉर्ट्स हैं, yes we need the red colour on his shorts, तो मैं यहाँ से रिमूव कर लेता हूँ और मैं अपनी कीबोर्ड से एक्स को प्रेस करूँगा तो आप यहाँ पे देखें ये कलर्स आपस में स्विच कर रहे हैं। तो ये चीज़ हम ऑलरेडी अंडरस्टैंड कर चुके हैं कि लेयर मास्क के अंदर जब हम ब्लैक कलर कर रहे होते हैं तो ब्लैक कलर का मतलब ये होता है कि हाइड द पिक्सल्स और वाइट कलर का मतलब ये होता है कि शो द पिक्सल्स। ठीक है। तो जहाँ पे मैंने रेड कलर को विजिबल करना है वहाँ पे मैं अपने ब्रश को वाइट कलर पेंट करूँगा और जहाँ पे मैंने अपने पिक्सल्स को हाइड करना है रेड कलर को, वहाँ पे मैं ब्लैक कलर पेंट करूँगा। ठीक है।
ठीक है जी। अब इसके साथ मज़ीद प्ले करने के लिए वी नो कि अगर मैं इसका लेयर मास्क जनरेट करूं और इसको हम लोग अगर बिल्कुल ब्लैक कर लें तो सारा कुछ इनविजिबल हो गया। तो हमें सिर्फ इन हाथों के ऊपर स्प्लैश नहीं चाहिए, बॉडी के ऊपर स्प्लैश नहीं चाहिए, बाकी हमें स्प्लैश चाहिए। ठीक है जी। तो उसके लिए दोबारा इसको वाइट कन्वर्ट करते हैं और अपना ब्रश लेके we do not need the splash here. ठीक है जी। So we are done with the splash. तो बिल्कुल इसी तरह आप लोग बाकी स्प्लैश को भी प्लेस कर सकते हैं। तो इसी तरह से आप उसको लेयर मास्क ऐड करके विजिबल इनविजिबल करके अपनी चीज़ों को एडजस्ट कर सकते हैं। सो ये लिंक आपसे शेयर कर दिया जाएगा, इस लिंक पे जाएं और मज़ीद डिटेल्स आप यहाँ पे जाके देख सकते हैं। So this is a composite created from different elements from different images. Practice ज़रूर कीजिएगा जी। See you in the next lesson. Thank you so much.